हेलो फ्रेंज, हमारे चानल घर का खाना में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंज, आज हम बनाने वाले हैं डोराया की पैनकेक्स यानि के डोरा केक्स ये केक्स हैं बच्चों के फेवरिट काटून डोरे मौन से इंस्पायर्ट ये पैनकेक्स काफी सॉफ्ट और फ्लफी होने के साथ ही बनाने में भी बहुत आसान होते हैं तो बनाते हैं बिना अंजे और बिना यीस्ट का पैनकेक्स तो इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक कप मैदा, देड़ कप पिसी हुई चीनी, एक चौथाई कप मिल्क पाउडर, देड़ छोटा चमच बेकिंग पाउडर, दो छोटे चमच शहद, एक छोटा चमच वनीला असंस, आवशिक्ता अनुसार दूद, आवशिक्ता अनुसार चॉकलेट सॉस और फूट जैम चॉकलेट सॉस और फूट जाम का इस्तेमाल हम फिलिंग के लिए करेंगे तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल ले और सारी सूखी सामगरी जैसे कि मैदा, चीनी, मिल्क पाउडर और बेकिंग पाउडर को अच्छे से मिला लें अब उसी बाउल में दूद, वि अब एक नॉन स्टेक पैन को धीमियाज पर गर्म कर लें और पैन को थोड़े से तेल से ग्रीस कर लें अब एक कप पैन में बनाया हुआ मिक्स्चर लेकर पैन पर धीरे धीरे डालें ताकि केक का शेप खराब ना हो इसे फैलाने के लिए किसी चमच का यूज ना करें इसे खुद ही फैलने दें अब इसे किसी धकन से धक कर करीब 2-3 मिनट तक के लिए रख दें बाद में इसको दूसरी साइट से पलट कर फिर से 2-3 मिनट तक फ्राई होने दें जब सभी पैनकेक्स तयार हो जाएं तो इन्हें थोड़ी देट ठंडा होने के लिए रख दें फिर एक के उपर चॉकलिट सॉस और एक पर फूट जाम लगाकर एक दूसरे के उपर सांविच की तरह रख दें तैयार हो गया आपका डोरा केक बच्चे इसे देखकर खुश हो जाएंगे तो दोस्तों आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं अगर पसं और वीडियो देखने के लिए आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें